दोस्तों, डिफेंस सेक्टर की मेजर अपडेट की बात करें तो आज की पहली खबर है, 30 जून को bay of bengal में इंडियन नेवी और फ्रेंच नेवी के बीच मैरीटाइम एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया था। इस एक्सरसाइज में इंडियन नेवी की तरफ से दो वेसल्स ने भाग लिया था। पहला आईएनएस राणा जो कि एक गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है और दूसरा आईएनएस सुमेधा जो कि एक ऑफशोर पेट्रोल वेसल है। भारत और फ्रांस के बीच हुए इस मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज के दौरान कुछ डिफाइंड ऑब्जेक्टिव्स को कंप्लीट करना था, जैसे कि tactical manoeuvre, replenishment at sea approaches, किसी वॉर के दौरान इन वेसल्स पर होने वाले एयरक्राफ्ट्स के खिलाफ डिफेंस और क्रॉस डेक हेलीकॉप्टर ऑपरेशंस, जिन्हें सक्सेसफुली परफॉर्म कर लिया गया। इस एक्सरसाइज में फ्रेंच नेवी की तरफ से लेफायट क्लास की एक फ्रिगेट ने भाग लिया था। साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं कि ये फ्रेंच फ्रिगेट 26 से 29 जून तक विशाखापट्टनम की विजिट पर भी थी। आज की दूसरी खबर है, 1 जुलाई को भारत और पाकिस्तान की तरफ से 2008 में किए गए एक अग्रीमेंट के तहत दोनों मुल्कों के जेलों में बंद प्रिजनर्स की लिस्ट को एक्सचेंज किया गया है। इस लिस्ट में भारत की तरफ से कस्टडी में लिए गए पाकिस्तान के 343 सिविलियन प्रिजनर्स हैं और 74 फिशरमैन भी हैं जो कि भारत की जेल में बंद है। इसी के उलट पाकिस्तान की तरफ से जो लिस्ट शेयर की गई है उसमें 42 सिविलियन प्रिजनर्स हैं और साथ ही दो सौ छियासठ फिशरमैन भी शामिल हैं जो कि इस वक्त पाकिस्तान की कस्टडी में है। भारत सरकार की तरफ से पाकिस्तान से अपील की गई है कि जो मिसिंग इंडियन सिविलियन प्रिजनर्स और फिशरमैन अभी पाकिस्तान की कस्टडी में है उन्हें जल्द से जल्द भारत को सौंपा जाए। आज की तीसरी खबर है, news room Orissa dot com और प्रगतिवादी डॉट कॉम जो कि उड़ीसा की ही स्थानीय मीडिया हाउस है की तरफ से एक रिपोर्ट जारी करके बताया गया है कि 1 जुलाई को शाम के करीब छह बज के पचास मिनट पर डीआरडीओ ने डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड से के फिफ्टीन मिसाइल का टेस्ट फायर किया था। आपको यहां बता दूं कि के फिफ्टीन एक सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल है। ये मिसाइल सागरिका के नाम से भी जानी जाती है जो कि शौर्य मिसाइल का सबमरीन लॉन्च वेरिएंट है। इस मिसाइल की इफेक्टिव रेंज 750 से 1500 किलोमीटर है और साथ ही ये मिसाइल अगस्त 2018 से ही फुली ऑपरेशनल है। लेकिन ये दोनों ही रिपोर्ट लोकल मीडिया हाउस से आई है और इस पर ना तो डीआरडीओ की तरफ से और ना ही भारतीय रक्षा मंत्रालय की तरफ से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट रिलीज की गई है। आज की चौथी खबर है कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी करते हुए ये बताया गया है कि Gaganyaan mission की Crew recovery team की फर्स्ट बैच ने सक्सेसफुली वाटर सर्वाइवल फैसिलिटी जो कि कोची में स्थित है की ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लिया है। इसी रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि इस ट्रेनिंग के दौरान इसरो और इंडियन नेवी के द्वारा संयुक्त रूप से तैयार किए गए सॉफ्ट्स को भी वैलिडेट कर लिया गया है और आने वाले महीनों में इस ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लेने के बाद ये टीम इसरो के द्वारा किए जाने वाले टेस्ट लॉन्चेस में शामिल होगी। आज की अंतिम और पांचवी खबर हमारे गांडू पड़ोसी की तरफ से है। पाकिस्तान के द्वारा ऑपरेटेड Gazwa e hind Module के मामले में रविवार को NIA के द्वारा भारत के तीन राज्य के मल्टीपल लोकेशंस पर रेड ऑपरेशन कंडक्ट किया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक टोटल पांच रेड्स कंडक्ट की गई थी। इन प्राइमरी लोकेशंस में तीन तो बिहार में ही थी, दो पटना में और एक दरभंगा में।
एक गुजरात के सूरत में और एक उत्तर प्रदेश के बरेली में। मीडिया रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग इन संदिग्धों के घर पर जो रेड्स कंडक्ट किए गए हैं उसमें कुछ डिजिटल डिवाइसेस जैसे कि cellphones, memory cards, SIM cards, इनके अलावा कुछ डॉक्यूमेंट्स और कुछ आपत्तिजनक सामग्री को बरामद किया गया है। इसके साथ ही आपको ये भी बता दूं कि ये पूरा मामला लास्ट ईयर 14 जुलाई को बिहार पुलिस के द्वारा पटना के फुलवारी शरीफ इलाके के रहने वाले मरगूब अहमद दानिश उर्फ ताहिर की गिरफ्तारी के बाद दर्ज किया गया था और फिर NIA ने 8 दिनों के बाद इस पूरे मामले को अपने हाथों में ले लिया था। इस मामले में अभियुक्त दानिश उर्फ Tahir Pakistan based Gazwa e Hind module का मेंबर भी पाया गया है। आगे इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि इसने Gazwa e hind के नाम के व्हाट्सएप ग्रुप में इंडियन सॉइल पर टेरर एक्टिविटीज को अंजाम देने के लिए स्लीपर सेल्स को स्थापित करने के उद्देश्य से कई सारे इंडियन गद्दारों, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी और येमेनी नागरिकों को इस ग्रुप में जोड़ा भी था। जब इस मामले की आगे इन्वेस्टिगेशन की गई तो ये भी मालूम पड़ा कि कई सारे संदिग्ध जो इस मामले में शामिल हैं वो पाकिस्तान बेस्ड अपने हैंडलर्स के रेगुलर कॉन्टैक्ट में थे और उनके साथ ही मिलकर Gazwa e hind को अंजाम देने की तैयारी कर रहे थे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जय हिंद।